हेलो फ्रेंड्स, Bioworld में आप सभी का स्वागत है। अभी तक हमने बायोलॉजी में तीन चैप्टर देख चुके हैं। पहला चैप्टर था आपका रिप्रोडक्शन ह्यूमन या ह्यूमन रिप्रोडक्शन बोलिए। सेकंड चैप्टर था आपका सेल, और थर्ड चैप्टर था आपका cell cycle and cell division. और हम सब ने बहुत अच्छा तैयारी किया, अच्छे तरीक़ा से सारे क्वेश्चन को सॉल्व किया। और ये आज फोर्थ लेक्चर है बायोलॉजी के, जो ट्वेल्थ क्लास के सेकंड चैप्टर है, sexual reproduction in flowering plant. तो दोस्तों इसमें भी बहुत सारा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर एग्रीकल्चर की बात करूँ तो उसमें चार क्वेश्चन यहाँ से आने की संभावना रहती है, और paramedical में एक से दो क्वेश्चन, और एम्स या नीट की बात करूँ तो एक से दो क्वेश्चन वहाँ भी आ सकते हैं। तो कुल मिलाकर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट चैप्टर है ये। और मैं तो कहूँगा कि एक बार आप लोग N C E R T book पढ़ लें, उसके बाद यहाँ प्रैक्टिस करें। मेरे क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले आप उसका आंसर बताएं और तैयारी अच्छा से करें ताकि अच्छा से अच्छा कॉलेज मिले। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का। तो फ्रेंड्स हमारा पहला क्वेश्चन है, there are two types of flower in a plant namely. Flower जो होता है वो दो टाइप्स का होता है, एक होता है यूनिसेक्सुअल और एक होता है बाइसेक्सुअल। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बी। ठीक, बी नंबर हो जाएगा इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Female reproductive part of a flower is known as. Flower के फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को क्या बोलते हैं? कार्पेल। ठीक, अभी जो नोट करके जो पिक्चर आपको दिखाई दिया उसको स्लाइड करके नोट डाउन कर लिया है ना? हाँ, उसको स्लाइड करके नोट डाउन कर लीजिए हर एक पॉइंट को, वहीं से सारा का सारा क्वेश्चन आएगा। इसलिए मैंने दोनों नोट पॉइंट को फर्स्ट में ही दे दिया ताकि आपको वो नोट कर लीजिएगा तो बहुत सारे क्वेश्चन होगा जो आपको लगेगा कि नहीं ये क्या है, तो वो नोट पॉइंट जैसे ही देखेंगे वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगी कॉन्सेप्ट। ठीक, तो दो नंबर का हो गया ए। चलिए तीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है, male reproductive part of a flower is known as. Male reproductive part क्या होता है? स्टेमेन। ठीक, चलिए चार नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चार नंबर क्वेश्चन है, male reproductive part of a flower contain two round shaped structure at their tip. मतलब बोल रहा है कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट के जो होते हैं फ्लावर, उसके ऊपर जो रहते हैं दो वो राउंड शेप के रहते हैं, ऐसे रहता है।
इधर से भी और इधर से भी, उसको क्या बोला जाता है? तो ये जो ऐसे जो रहता है ये, इसको एंथर बोला जाता है। क्या हो जाएगा आंसर? ए नंबर, एंथर। चलिए पाँच नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन हमारा, mostly colour of sepal, colour का सेपल का जो कलर होता है वो ग्रीन होता है, नीचे जो रहता है सबसे। क्या हो जाएगा आंसर? B, green. चलिए छः नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सिक्स नंबर क्वेश्चन है फर्टिलाइजेशन अकर्स। आपको पता है कि फर्टिलाइजेशन तभी होगा जब मेल गेमिट और फीमेल गेमिट संपर्क में आएंगे, तो उसके लिए क्या जरूरी है? तो पॉलिनेशन। तो क्या होगा? आफ्टर पॉलिनेशन, पॉलिनेशन के बाद होगा फर्टिलाइजेशन। इसका आंसर छः का क्या हो जाएगा? ए। चलिए सात नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सात नंबर क्वेश्चन हमारा, मोस्टली कलर ऑफ पीटल्स। अब पूछ रहा है कि पीटल्स का कैसा होता है? पीटल्स वही पंखुड़ी जिसको बोलते हैं, फ्लावर की जो पंखुड़ी होती है वो तो आपको पता है कि कलरफुल होता है। क्या हो जाएगा? ए नंबर, ब्राइट। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आठवां नंबर क्वेश्चन है transfer of pollen grain from anther to stigma of same flower. अच्छा एक एक क्वेश्चन यहाँ से मेरा है, transfer of pollen grain from anther to stigma, उसको क्या बोला जाता है? पॉलिनेशन बोला जाता है। पॉलिनेशन क्या है? Transfer of pollen grain from anther to stigma is called pollination. चलिए ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है ये देखते हैं। Transfer of pollen grain from anther to stigma of same flower, मतलब सेम फ्लावर और the stigma of any other flower of same plant. बोल रहा है कि एक ही फ्लावर में एंथर पर से अगर पॉलीग्रेन स्टिग्मा पे जाती है तो, और एक ही प्लांट के एक फूल में से दूसरे फूल में जाता है एंथर पर से स्टिग्मा पर पॉलीग्रेन, तो उसे क्या बोलते हैं? सेल्फ पॉलिनेशन हुआ, एक ही प्लांट पे है ना, तो इसका हो जाएगा सेल्फ पॉलिनेशन। ठीक, चलिए एट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। और पॉलिनेशन कितने टाइप्स के होते हैं वो नोट पॉइंट में आपको दिखाया गया है, दो टाइप्स का, वहाँ से आप देखिएगा, सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन। ठीक, तो नोट पॉइंट वाले को एनी टाइम आप याद रखिएगा। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन हमारा, tip of carpel is known as. Carpel के टिप को क्या बोलते हैं? स्टिग्मा बोलते हैं, ऐसे जो रहता है नीचे में, ओवरी, इसी में ओव्यूल रहते हैं यहाँ पर, तो इसको क्या बोलते हैं? इस ऊपर वाले भाग को स्टिग्मा बोला जाता है। क्या हो जाएगा आंसर? ए। ठीक, उन्नीस का ए हो जाएगा। चलिए दस नंबर क्वेश्चन, सॉरी नौ नंबर क्वेश्चन का क्या हो जाएगा आंसर? ए। चलिए दस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दस नंबर क्वेश्चन है आपको, to make seed a flower there must be, एक फ्लावर को सीड बनाने के लिए क्या जरूरी है? तो पॉलिनेशन करेगा तभी ना, मेल गेमीट आएगा तब वो ओवरी में जाएगा, तब वहाँ से से फर्टिलाइजेशन करके सीड बनाएगा। तो क्या होगा? जरूरी होगा पॉलिनेशन का। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, part of carpel where egg are found is known as. Carpel के किस पार्ट में एग पाया जाता है? तो आपको पता है कि ओवरी ओवरी में पाया जाता है। क्या हो जाएगा आंसर? सी। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है, most of plants reproduce through, most of plant reproduce, reproduce मतलब फिर से उनको फॉर्म में लाने के लिए प्लांट को ज़्यादातर किस फॉर्म से उगाया जाता है? बीज रोप के, होता ना, बीज डाल दिया जाता है, पौधा उगता है, ज़्यादातर उसी फॉर्म से होता है। तो क्या हो जाएगा? सीड्स, सीड्स फॉर्म से। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Transfer of pollen grain from anther to stigma of different flower in different plant. ठीक, यहाँ पर क्वेश्चन अलग है, वहाँ पर सेम फ्लावर सेम प्लांट था या डिफरेंट फ्लावर सेम प्लांट था, यहाँ पर है डिफरेंट फ्लावर डिफरेंट प्लांट या डिफरेंट प्लांट डिफरेंट फ्लावर। तो इसको क्या बोलेंगे? Cross pollination. क्या हो जाएगा? Cross pollination. Reproduction नहीं होगा, पॉलिनेशन होगा उसके बाद रिप्रोडक्शन होगा, इसलिए रिप्रोडक्शन नहीं होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है, pollen grains in anther, pollen grain in anther are, उसको क्या बोलते हैं? पोलन ग्रेन को क्या बोलते हैं? मेल सेक्स सेल बोलते हैं। क्या हो जाएगा इसका आंसर? बी। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Stigma of wind pollinated flower is, stigma ऐसे जो रहता है, ऐसे ना स्टिग्मा बोलते हैं, वैसे फिगर नहीं बना पड़ा है उतना, तो वो जो होता है विंड पोलिनेटेड फ्लावर का स्टिग्मा कैसा होता है? तो फेदरी रहता है। क्या हो जाएगा आंसर? बी। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, First part which comes out of a seed is. Seed का पहला भाग क्या आता है? सीड जब बनने लगता है सबसे पहले क्या आता है? रेडिकल आता है। क्या हो जाएगा आंसर? ए, सोलह का ए। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, as embryo grows ovule turn into a. जब एम्ब्रायो ग्रो कर जाता है तो ओव्यूल किस रूप में हो जाता है? वो सीड के रूप में बन जाता है। क्या हो जाएगा आंसर? सी। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन है, pollen grains of bird pollinated flower. Bird pollinated flower जो होते हैं उसके पोलिन ग्रेन कैसे होते हैं? देखिए बर्ड पोलिनेटेड है तो वो तो हल्का होगा, ठीक, they are feathers, वो जो होगा फीदर्स टाइप्स होगा। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? ए। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Flowers pollinated by means of insect. जो फ्लावर इंसेक्ट के थ्रू पोलिनेटेड हो रहा हो उसका कलर कैसा होगा फूल का, वो पोलीग्रेन कैसे होंगे यह पूछ रहे हैं। तो वो ब्राइट कलर्स का उसका पीटल होगा, पीटल्स ब्राइट होगा तभी तो इंसेक्ट अट्रैक्ट होके आएंगे फूल पे, भंवरे आएंगे। ब्राइट कलर्ड होगा पीटल्स उनके और अट्रैक्टिव एसेंट होगा, ठीक। क्या हो जाएगा इसका answer? A number, A number में दिया हुआ है। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बीस number question, part of a flower that protects flower in bud form. वो कौन सा भाग है फ्लावर का जो फ्लावर के बर्ड रूप में, मतलब छोटे से नहीं निकलती है उस टाइम फ्लावर नहीं बनती है, मतलब छोटा सा बर्ड जो निकलती है तो उस टाइम उसका मतलब प्रोटेक्शन कौन करता है? तो सेपल जो होता है वही उनके प्रोटेक्शन करते हैं, ग्रीन कलर की जो होती है नीचे, ठीक। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, in most species of plants food is storage. Cotyledon में इसका स्टोरेज होता है, ठीक। तो क्या हो जाएगा? सी। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बाईस नंबर क्वेश्चन हमारा, wind pollinated flowers hangs. Wind pollinated flower जो होते हैं उसके जो हैंग्स होते हैं नीचे की ओर झुका होता है, ठीक। तो क्या हो जाएगा? डाउनवर्ड्स। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन है, ईच ओव्यूल कंटेन। ओव्यूल में क्या रहता है? फीमेल सेक्स सेल्स, और एंथर में क्या रहता है? मेल सेक्स सेल्स, ठीक। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन हमारा, when fruit is form ovule turns into. जब पेटल्स फॉर्म, जब फ्रूट बन जाता है तो ओव्यूल जब वो सीड के रूप में चेंज हो जाता है, तो क्या हो जाएगा इक्कीस का? ए। चलिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, when embryo start to grow endosperm provide it. Embryo जब ग्रो करना स्टार्ट कर जाता है तो उसके अंडर एंडोस्पर्म जो है उनको फूड प्रोवाइड करता है, ठीक, पच्चीस का हो जाएगा डी। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छब्बीस क्वेश्चन है, when animal eats fruits seed are not digest due to. देखते होंगे जब एनिमल सब कोई फ्रूट खाते तो उनके जो सीड होते हैं, बिच्चा जो होते हैं वो डाइजेस्ट नहीं होते हैं, वो वैसे ही बाहर निकल जाते हैं जब वो टॉयलेट करते हैं। तो क्यों ऐसा होता है? तो फ्रूट्स का सीड का जो सीड कोट होता है, बाहरी लेयर जो होता है बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा hard coat on them. Seed coat जो होता है वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। छब्बीस का आंसर हो जाएगा ए। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, outer cell of embryo is known as. Embryo के आउटर सेल को बोलते हैं टेस्टा। क्या बोलते हैं? टेस्टा। क्या हो जाएगा आंसर? सी नंबर। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अट्ठाईस number question, in sexual reproduction a male cell join a female cell and this joining of two opposite gender cell is called. देखिए यहाँ पर पोलिनेशन हो, नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर दोनों मेल सेल मतलब पोलिन ग्रेन आया है यहाँ पर, ठीक। फीमेल सेल के पास क्या हो जाएगा? इसको बोलेंगे फर्टिलाइजेशन। ठीक, ए नंबर हो जाएगा अट्ठाईस का। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, asexual reproduction is also known as. Asexual reproduction जितना भी होगा उसको वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बोलते हैं। ठीक, चलिए तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन है, insect pollinated flower face. Insect pollinated flower जो होता है, जो इंसेक्ट के थ्रू होता है, वो ऊपर की ओर होंगे। ठीक, इससे पहले आप जो शुरू में दिखाया गया होगा स्लाइड्स कुछ पिक्स की, उसमें देखते हो कि सनफ्लावर का ऊपर की ओर रहता है, क्या हो जाएगा? अपवर्ड। तभी तो ऊपर से आकर के भंवरे बैठेंगे उस पर और उन पे से उड़ के दूसरे पे जाके भंवरे बैठेंगे ऊपर से नीचे। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन देखे हैं जो ट्वेल्थ के सेकंड चैप्टर है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स। और मुझे उम्मीद है कि आप लोग को अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब तो आप कर ही लीजिए क्योंकि डेली बाय डेली आपको वीडियो मिलेगी और paramedical आपको सक्सेस करना है, paramedical में आपको टॉप कॉलेज लेना है। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.